Hello everyone, welcome back to my channel English Field. As you all know, यहाँ पे preparation होती है TGT, PGT and LT grade English literature subject की। सो, आज का जो हमारा वीडियो है वो अगेन बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। This is a requested video कि लिटरेचर uh, के साथ साथ में आपकी कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मोस्टली uh, जो आपका preposition का टॉपिक है बहुत कंफ्यूजिंग होता है और एग्जाम ओरिएंटेड मीन्स जो एग्जाम में आपके अक्सर पूछी जाती है TGT PGT के एग्जाम में, तो उसका आपने रिक्वेस्ट किया था। So we have started, this is the fourth lecture I am going to discuss today. तो जो इम्पोर्टेंट है ओवर का यूज़ आज हम देखेंगे किस तरीके से होता है। 7 रूल्स हम डिस्कस करेंगे। सो आई रिक्वेस्ट कि आप भी अपने कॉपी पेन लेके बैठ जाइए। इफ़ देयर इज़ नीड आप स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स खुद के प्रिपेयर कर सकते हैं। एंड आई रिक्वेस्ट कि प्लीज़ आप सेल्फ नोट्स को प्रिपेयर करना सीखें और उसकी एक हैबिट डेवलप करें। और साथ ही में आप जितने भी कंसेप्ट्स हैं उनको कंसेप्चुअल अप्रोच से समझें, ना कि रटाफिकेशन करने की कोशिश करें। तो आइए देख लेते हैं कि कितने रूल्स हैं और किस किस सेंस में आप ओवर को यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज रट के तो ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप एक बार कंसेप्ट समझ लेंगे तो you will understand better that how and when you are going to use over. Rule first, first rule हमारा कहता है कि use of over as all over. All over के सेंस में हम ओवर को कैसे यूज़ कर सकते हैं, जिसका कि अर्थ है सर्वत्र या सभी जगह, राइट right? सभी जगह के लिए हम किस तरीके से ओवर को यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखिए, English is spoken all over the world, सर्वत्र सभी जगह, जिसका सेंस आया all over the world. English जो है सब जगह बोली जाती है वर्ल्ड में। Next example, they have branches all over the country, means उनकी जो ब्रांचेज हैं, कोई भी कंपनी है या फिर कोई इंस्टीट्यूट है, वट एवर इट इज़, उनकी ब्रांचेस हर जगह पे क्या है, एग्जिस्ट करती है, हर जगह पे है। सो, सर्वत्र और सभी जगह के सेंस में हम ऑल ओवर यूज़ करते हैं, राइट right? तो ओवर का एक रूल ये हो गया। Second rule is it is used in sense of more than, ठीक है, से अधिक के सेंस में भी इसे यूज़ किया जाता है, मीन्स प्लस एज के बारे में या फिर किसी चीज़ से अधिक हो। Mister Gupta is over forty, means वो 40 से ज़्यादा हैं, right. Exact age is not given but it is used in sense of age कि वो उनकी एज 40 से ज़्यादा है। So you have used over, more than के सेंस में, right. These are the keywords, इस तरीके से आपको याद रखना है। Next example, his income is not over his expenses, उसकी जो इनकम है उसके एक्सपेंसेस से ज़्यादा नहीं है, right. So this is the sense to use over. Now next, Over when it touches the surface. So over हम दो तरीके से और यूज़ करते हैं, एक तो जहाँ पे सरफेस टच होता है और एक जहाँ पे सरफेस को वो टच नहीं करता है, राइट। सो दो जगह हम यूज़ करते हैं, कैसे आइए देखते हैं। Spread the cloth over the table. अब यहाँ पे किस सेंस में है, टेबल को टच कर रहा है क्लोथ। जब आप बिछाओगे कोई भी बेडशीट बेड पे या फिर, अ, टेबल पे क्लोथ, अ, टेबल कवर, तो वो उसको टच करेगा। तो ये सेंस है जहाँ पे वो टच करता हो सरफेस को। और ये ने दूसरा सेकंड पार्ट है जहाँ पे वो सरफेस को टच नहीं करता है के ऊपर, बट सेंस उसका ऊपर में रहेगा, but it's not touching the surface. आपको बस ये ध्यान में रखना है। The clouds are over the over our head. जो, अ, बादल हैं वो हमारे सर के ऊपर हैं, लेकिन क्या हम खड़े होते हैं तो टच थोड़ी करते हैं बादल, right. So in that sense also when it it's not touching the surface. Next example, the plane is flying over the town. जो, अ, प्लेन है वो ऊ-, ऊपर, अ, उड़ रहा है, जा रहा है, तो वो भी टच तो करता नहीं है, right. Now next fifth rule, over का सेंस टू बी ओवर, समाप्त होने के सेंस में भी हम, अ, ओवर यूज़ करते हैं और जनरली इसको स्टेटमेंट को यूज़ किया जाता है like usually my session gets over at three P M. वैसे नॉर्मली, अ, यूजुअली क्या होता है कि मेरा सेशन जो है तीन बजे ओवर हो जाता है, मीन्स ख़त्म हो जाता है, ठीक है, एंड हो जाता है, समाप्त हो जाता है। सो एंड के सेंस में, टू बी ओवर के सेंस में भी हम यूज़ करते हैं ओवर को। Now rule six, over as in excess. अब सिक्स रूल हमारा कहता है कि जब एक्सेस, अत्यधिक बोलते हैं ना कि आवश्यकता से अधिक, मोर देन नीडेड, तो उस सेंस में भी जब एक्सेस हो जाती है उस सेंस में भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। Let's see some of the example. He overworks in the factory. One more thing, over के साथ में कुछ वर्ब्स ऐसी ऐड हो जाती हैं जिससे उसका सेंस चेंज हो जाता है। Like he overworks in the factory. So what is the meaning of overworks? Overwork means कि वो, अ, मीन्स जितना रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा काम करता है, बहुत ज़्यादा वो एक्सेस में काम कर रहा है, right, like over time and all. You should not over eat. Over eat means आपको, अ, जितना रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, तो ओवर ईटिंग कहलाती है। That area is always overcrowded. Overcrowded वो एरिया क्या होता है, जितना मीन्स एक normal crowd you can understand, but बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड होता है जिससे पूरा क्या हो जाता है, ट्रैफिक जाम हो जाता है। So that is called overcrowded. So in excess के सेंस में भी हम ओवर यूज़ करते हैं, right. Now rule seven, Over can be used to mean other side. अगर हमें ये शो करना हो मीन्स दूसरे छोर या फिर दूसरा किनारा, उस सेंस में भी यूज करते हैं ओवर को। Like there is a bridge over the river. Example, the hotel I am staying at is over the road from here. जिस जिस होटल में मैं रुका हुआ हूँ वो इस रोड से उस तरफ है, राइट। तो इस सेंस में भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। तो आपको concept समझ में आना चाहिए, इसको रटने की, रट्टाफिकेशन की कोशिश नहीं करिएगा। Now one notice here, when we use that, wait, when we uh, said that there is a bridge over the river, तो यहाँ पे अक्रॉस का भी यूज़ करते हैं, राइट। अब अक्रॉस का कैसे करते हैं? There is a bridge across the river means उसके पार, ठीक है, उस छोर की जब आप बात करते हैं नेक्स्ट साइड की, अदर साइड की, तब भी हम अक्रॉस का भी यूज़ कर सकते हैं और ओवर का भी यूज़ कर सकते हैं। So no need to get confuse. My uncle live just across Shastri Chowk. Shastri Chowk जो है मेरे, अ, अंकल जस्ट उसके दूसरी साइड में रहते हैं, right. When used as phrasal verb, जब ये फ्रेजल वर्ब की तरह यूज होता है तो फेल, अ, ओवर का यूज हम बता रहे हैं, जहाँ पे डाउन शो करता है, ओके, जहाँ पे सेंस निकलता है डाउन का, राइट। तो फ्रेजल वर्ब है fell over. The old man fell over and broke his leg. कोई, अ, बूढ़ा बुजुर्ग व्यक्ति गिर गया और उनका पैर टूट गया, right. So he broke his leg. So here also in sense of down will use fell over, right? So these were the concepts. I hope you all have understood. So friends, I hope this video will be helpful for you. और अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, because it gives encouragement to upload more and more videos. And even don't forget to give your feedback in comment box if you have any of the question in your mind regarding your syllabus or anything regarding your topic, so you can comment in comment box and you can interact through the comment box. इसी तरीके की सीरीज आपको देखने को मिलेगी, previous year questions and the series of questions after the explanation of topic. Don't forget to watch that. उससे आप अपनी अच्छी preparation कर सकते हैं and even you can evaluate कि आपकी preparation कैसी हो रही है और कितने मार्क्स आप स्कोर कर रहे हैं। तो टेस्ट सीरीज हर उसकी चल रही है, क्वेश्चन सीरीज आपके, अ, पूरे चैनल पे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हो सारे राइटर्स की और लिटरेरी टर्म्स की भी। Now we have started this preposition topic. After finishing this we will start with another topic of grammar, और उसमें वही सारे रूल्स होंगे जो आपके एग्जाम्स में आते रहे हैं या आ सकते हैं। If you want to join our group for the preparation of tgt pgt, so you can join that Watsapp group. Number आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं।
और इस ग्रुप को किस तरीके से कंडक्ट किया जा रहा है, सो इसमें एक स्ट्रैटेजी वाइज आपको डेली कुछ ना कुछ टास्क मिलता है एंड स्टूडेंट्स आर रेगुलर, एक रेगुलरिटी बनी रहती है for the preparation of your exam. और अगर आप सेल्फ प्रिपेयर्ड नोट्स चाहते हैं, so after completing your base knowledge you can buy that and contact number is given in description box. So see you soon now in next video tomorrow. कल से फिर दो लेक्चर आपके अपलोड होंगे, उसमें मिलते हैं with new strategy and new concept, new questions. Till then prepare well, bye bye, take care.
ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें और आपकी preparation अच्छी होती रहे। Thank you so much.